खौफ से आजादी और भूप से आजादी ये नारे हैं भारत के अमरित महसब में थेकेदारी हटाव राश्टी से एक तुमोर्चा एक संगठन है जो मजदूरों की लड़ाई लड़ता है और ये जो आप देख रहे हैं ये दरसल मंच पर लगने वाला था जो आज धोजा रोहन एवं संविधान शपत दिवस समारो यानि धोजा रोहन होना था और एक शपत लेनी थी के संविधान की रक्षा हमको करनी है संविधानिक डाइरे में संविधानिक ब्यवस्ता में रहकर काम भी करना है और संविधानिक अधिकारों की प्राप्ती के लि कुल लिखा हुआ है पहले धोजारोहन होना था राष्ट गान गाना था जंडे को सलामी देनी थी और फिर आपस में शपत समारो करना था जिसमें संभिधान सम्भिधान की शपत लेनी थी कि हमें सम्भिधान के दाइरे में रहकर अपने अधिकारों की प्राप्ती के लिए संगर्ष करना है लेकिन यहां क्यों मैं दिखा रहा हूँ यह मंच का है जहां मंच लगना था टेंट वालों को दिल्ली पुलिस ने पूरे टेंट समयत गिरफ्तार कर लिया है और थाने में बैठा लिया है और यहां बाकी जो मजदूर है जो सब के सब B.S.E.S. के है अलग-अलग पदों पर कार्जरत है अलग-अलग जोन में कार्जरत है यह सब के सब यहां खड़े हैं और यही वो बैनर है जिसे मंच पर लगाना था जो दुरभाग से अब हाथ में लेकर लोग खड़े हैं और जो खड़े हैं वो बेचारे दिक भी नहीं रहे हैं चूँकर यह मंच का जरा देखिए पीछे लोग हैं मंच पर यह लगना था जो नहीं लग पाया दिल्ली पुलिस ने काज करम करने की अनुमती नहीं दी बैरियर लगा दिया गया है और करमचारी को यह कहा गया है कि यहां पर 144 है आप जमा भी नहीं हो सकते हैं हाला के ऐसी कोई बात होनी नहीं चाहिए आज जब पूरा देश सौतंतरता दिवस समारों धूम धाम से मना रहा है और सभी लोग उत्सब में मगन है ऐसे में अगर मजदूरों को ये कहकर उत्सब मनाने से रोका जाए राष्टिय तहवार मनाने से रोका जाए कि भाई आप यहां पर जमा नहीं हो सकते हैं अपने ही दक्तर में जी हां जहां आप काम करते हैं जहां आपको साल के 365 दिन आने हैं लेकिन आजादी के दिन आपको घर पर रहना है यहां नहीं आना है राष्टिय धोज नहीं पहराना है यहां जमा नहीं होना है और आपको राष्टगान नहीं गाना है ये B.S.E.S. के पदाधिकारियों के दुआरा आदेश दे दिया गया है और पूरी तरह से बैरिकेट कर दिया गया है प्राइवेट सेकृरीटी भी खड़े किये गये है बाउंसर खड़े किये गये है और साथ में दिल्ली पुलिस के जवान भी खड़े किये ग और हमें अपने अधिकारों को जानने का अधिकार भी दिया जाए लेकिन दुरभाग से आज जब हम सौतंत्रता के अमरित महुचसब को मना रहे हैं तब देश की राजधानी दिल्ली की इस्तिती में आपको दिखा रहा हूं एक मार केमरामें फिर गुमाएंगे चारों तरफ ये सारे जो मजदूर है BACS के ये राश्टे धोज अपने हाथों में लेकर अपने गले में पट्टा पहन कर और बैच लगा कर ये राश्ट बक्ति आप देखेंगे साथ में बच्चे भी एक जरा सा उसमें कैमरा फॉकस करेंगे ये सब आप जो है मजदूर अपने इन्हें कहा जारा कि आप बैरंग वापस जाईए आपको ये कार्ज करम नहीं करने दिया जाएगा आपको राश्टे धोज फाराने नहीं दिया जाएगा भारत में आप सुनते होंगे कि कुछ ऐसे कथित तोर पर संगठन हैं जो राश्टे धोज फाराने वालों पर हमले क करते हैं लेकिन आज आप सुनाइंगे के बड़िये पतादी कारियों सरकार की मिली भागत से और एक बात और भी आप जान लेंगे इसमें लाइन आउडर का बहाना लगाकर दिल्ली पुलिस को भी शामिल कर लिया गया जबके लाइन आउडर का कोई मसला नहीं है राष्टे कौन सा बहाना नया निकाला गया है कि बाइन विवस्था बाधित होगा लाइन आउडर आपको मेंटन करना जबके सारे लोग कह रहे हैं कि हम बिल्कुल वीदी विवस्था को बनाए रखने के लिए वचन वद हैं हमने ये ठान लिया है कि कभी भी कानून हाथ में नहीं ल ये हो उस काजिकरम में पहुचने वाले लोग भला समविदान के खलाफ कोई कदम उठा सकते हैं क्या ये कलपना से परे है लेकिन फिर भी सरकार है भाई क्या करेंगे बाधिशा सलामत से कम नहीं है कोई किसी की आवाज सुनने को तैयार नहीं है किसी के भावनाओं को समझ होना चाहिए कि ये डेमोक्रेसी है यहां वोट से राजा चुने जाते हैं लेकिन चुनने के बाद उनके मन में ये बात आती है कि मैं भी वही हूँ जो पुराने राजा हुआ करते थे लेकिन रात इंदौरी का एक शेर जो आज साहिबे मसनद है कल नहीं होंगे किरायदार है जाती मकान थोरी है बने रहें देश की सचाई के साथ पलपल के अपडेट के साथ मैं फिर हाजिरूंगा शुकूरिया